हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तू माई यूट्यूब चानल रुटीन शुटीन, मैं हूँ निहा और आज हम बात करेंगे बॉटल कार्ड याने लौकी के जूस के बारे में, उसे कैसे बनाए, उसका सेवन कब और कितना करें, और उसके क्या फायदे हैं, तो चलिए हेल्दी बनते तो हम लौकी को पहले छील लेंगे, वैसे फायदे तो बहुत है, अगर कुछ फायदों की बात करें, तो लौकी में शुगर की मात्रा ना के बराबर होती है, इसलिए ये डाबिटिक पेशेंट के लिए बहुत ही मैजिकल जूस है, इसे बलड प्रेशर के मरीज भी ले सकत लौकी को हम थोड़ा सा कट करके पहले टेस्ट कर लेंगे, अगर कड़ भी हो तो इसका सेवन ना करें, लौकी का जूस बहुत ही एजी है, अब इसे छिलने के बाद हमें कोई स्पेशल जूसर की ज़रत नहीं है, हम मिक्सी का जार लेंगे और इसे कोई भी शेप में कट कर लिजे, हमें बस इसे पीसना ही है, लौकी स्किन के लिए, हैर के लिए, स्ट्रेस के लिए, बहुत फाइदेमंद है, उसके अलावा ये डाइजेशन में, बॉडी डिटॉक्स करने में, ऐसे डिटी के लिए भी बहुत इसके बेनिफिट अनेक है, पाटी लिभर को भी ये म कोलेस्टरोल लेवल कम करती है, अब हम इसे ग्राइंट कर लेंगे, इसका फाइन पेस्ट टडी हो गया है, अब आप एक बोल लीजिए, इस प्रकाय का कोई भी कॉटन का क्लोथ या मस्तिन क्लोथ ले लीजिए, और हम इससे अब इसको छानेंगे, अब चाहे तो इसमें नमक और आधा निम्बू का रज भी डाल सकते हैं, पर जिनको ब्लड प्रेशर है वो इसमें नमक ना डाले, निम्बू डालने से जिनको यूरेनेरी ट्रैक इंफेक्शन है, उनको इससे फाइदा होगा, इस तरह से इक पोटली बान ले और इसका तो देखिए, एक लवती से लगबग एक जूस, एक ग्लास जूस आ गया है, और यह कड़वा भी नहीं हो, टेस्टी भी है